Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार किसान सम्मान योजना के बारे में, जिसे हम लोग किसान आत्म योजना भी बोलते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको एक वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि बिहार किसान आत्म योजना में किस प्रकार से आपको जो यहाँ पे आवेदन करना है और किस प्रकार से आपको जो यहाँ पे लाभ मिलेगा। इसमें दोस्तों दस हजार रुपये से लेकर पचास हजार रुपये तक का जो है लाभ किसानों को मिल सकता है। तो उसमें मैंने आपको अर्हता यानी एलिजिबिलिटी के बारे में जानकारी दिया था कि कौन कौन से लोग जो है यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, किस किस प्रकार के जो है किसान यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, सभी चीज़ों के बारे में मैंने आपको जानकारी दिया था। तो दोस्तों उसमें मैंने आपको बताया था कि पांच अलग अलग तरीके के जो है किसान यहाँ पे आवेदन दे सकते हैं। जैसे कि अगर आप पशुपालन करते हैं तो भी आप आवेदन दे सकते हैं, मत्स्य पालन वाले लोग भी आवेदन दे सकते हैं, धान वाले लोग भी आवेदन दे सकते हैं, यहाँ पे अगर आप आलू लगाते हैं तो भी आप जो यहाँ पे आवेदन दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जब हम लोग जो है ऑनलाइन आवेदन करने जाते हैं तो अभी फिलहाल आपको सिर्फ जो है धान के बारे में ही दिखाई देता है। जब आप लोग वहाँ पे फसल सेलेक्ट कीजिएगा तो सिर्फ आपको जो है धान कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। तो यहाँ पे ऐसा क्यों हो रहा है, तो आज के इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में हम जानकारी देने वाले हैं कि बिहार सरकार के द्वारा यह एक नोटिस फिर से जारी कर दिया गया है, जिसमें कि जानकारी दिया गया है कि कब से कब तक जो है कौन से फसल वाले लोग आवेदन कर सकते हैं। यानी कि अगर आप धान के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो कब से कब तक आप आवेदन कर सकते हैं, पशुपालन के लिए कब से कब तक आवेदन होगा, मत्स्य पालन के लिए कब से कब तक आवेदन होगा, पूरी डिटेल यहाँ पे जो है यहाँ पे जारी कर दिया गया है। साथ में इसका जो डेट निर्धारित नहीं किया गया था कि इसका लास्ट डेट क्या रखा गया वो भी निर्धारित कर दिया गया है कि कब से कब तक आप जो है यहाँ पे आवेदन दे सकते हैं। तो वीडियो में आज हम पूरी आपको जानकारी देने वाले हैं कि कितने किसानों को यहाँ पे जो है सेलेक्ट किया जाएगा और कब से कब तक किन किसानों को जो है आवेदन करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी किसानों को यहाँ पे लाभ मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। तो जैसा कि अभी आप देख पा रहे होंगे दोस्तों कि हमारे साइड में जो है एक पेपर कटिंग में आपको दिखा रहा हूँ। इस पेपर कटिंग में जानकारी दिया गया है बिहार किसान सम्मान योजना के बारे में। अब इसमें जानकारी दिया गया कि कितने किसानों को जो प्रखंड स्तर से चयन किया जाएगा, कितने किसानों को लाभ मिलेगा, किस प्रकार से लाभ मिलेगा, ये सभी जानकारी दिया गया है। साथ में इसमें जो इंपॉर्टेंट डेट्स की भी जानकारी दी गई है, यानी कि कब से कब तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं, कौन से फसल वाले लोग कब से कब तक आवेदन कीजिएगा, उसके बारे में भी यहाँ पे जानकारी दिया गया है। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर, आपको जानकारी देते हैं कि कौन से किसान जो है कब तक आवेदन कर सकते हैं, कब तक जो है वो अपना आवेदन इसमें दे सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे एक जो पेपर कटिंग पड़ा हुआ है, यहाँ पे बताया गया ब्रेक के बाद फिर आई किसानों की याद, सम्मान के लिए मांगा आवेदन, यानी कि सम्मान योजना के लिए जो यहाँ पे आवेदन मांगा गया है। यहाँ पे बताया गया एक ब्रेक के बाद राज्य में किसानों को फिर सम्मान देने की तैयारी है। इस सिलसिले में राज्य सरकार ने कृषि विभाग, कृषि विभाग ने किसानों से आवेदन मांगा है। धान, आलू एवं फल उत्पादक किसानों को सम्मानित किया जाना है। इसके अलावा योजना में बकरी पालन, मछली पालक, भी शामिल यहाँ पे किए गए हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो पांच अलग अलग श्रेणियां बनाई गई है, जिसमें कि आप लोग जो है अगर आप धान भी लगाते हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, आलू लगाते हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप दोस्तों मछली पालन करते हैं, पशुपालन करते हैं, कुछ भी करते हैं, यानी किसी भी प्रकार के आप किसान हैं तो आप आवेदन दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आवेदन के लिए जो है समय अलग अलग निर्धारित किया गया, यानी कब से कब तक कौन किसान आवेदन कीजिएगा। यानी अगर आप बकरी पालन करते हैं या फिर मछली पालन करते हैं तो कब तक जो है आपको आवेदन करना है और कब से जो है आपका आवेदन शुरू हुआ है उसके बारे में भी यहाँ पे जो है जानकारी दिया गया। तो आगे हम आपको उसके बारे में जानकारी देंगे कि कब से कब तक आप जो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे बताया गया कि किसानों को चार श्रेणियों में पुरस्कृत करने की तैयारी है। प्रखंड से लेकर राज्य स्तर पर कुल बाईस सौ बिरानवे किसानों को सम्मानित किया जाएगा, यानी कि टोटल जो है बाईस सौ बिरानवे किसानों को जो यहाँ पे सम्मानित किया जाएगा। उसके बाद बताया गया कि किसानों से पिछली बार भी आवेदन मांगा गया था, लेकिन व्यवधान के चलते बीच में ही प्रक्रिया को रोक दिया गया था। इस बार भी सारे प्रावधान पूर्वता हैं। प्रखंड स्तर से इक्कीस सौ छत्तीस किसानों को जो यहाँ पे लाभ मिलने वाला है, यानी कि प्रखंड स्तर में इक्कीस सौ छत्तीस किसानों को जो दस दस हजार रुपये का लाभ मिलने वाला है। और बाकी जैसा कि हमने आपको बताया था कि दस हजार रुपये से लेके पचास हजार रुपये तक का जो यहाँ पे लाभ किसानों को दिया जाएगा। अब इसका ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार से किया जाता है, मैंने पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको एक वीडियो बनाकर पहले ही अपने चैनल पे डाल दिया है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो अभी आपको जो उस वीडियो का थंबनेल दिख रहा होगा, इस वीडियो को आप जाकर जरूर देखिए, आपको जो पूरा स्टेप बाय स्टेप जानकारी मिल जाएगा। साथ में और भी जो है इसमें जानकारी, जो आत्म योजना यानी किसान सम्मान योजना है, इसमें क्या क्या जानकारी है पूरी डिटेल में आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। तो जरूर आप अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो उस वीडियो को भी एक बार जरूर देख लीजिए। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पे जो है किसानों को यहाँ पे लाभ दिया जाएगा और प्रखंड स्तर से जो है यहाँ पे राज्य स्तर तक लाभ दिया जाएगा। आप बात करते हैं दोस्तों कब से कब तक जो है किसान आवेदन कर सकते हैं, यानी अगर आप धान लगाते हैं तो कब से कब तक आपको आवेदन करना है, आप अगर मछली पालन करते हैं तो कब से कब तक आवेदन करना है, उसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। तो 30 नवंबर तक करें आवेदन, यानी कि जो इसका लास्ट डेट रखा गया 30 नवंबर रखा गया। ये जो 30 नवंबर है दोस्तों, ये जो है सिर्फ धान वाले किसानों के लिए रखा गया है। कृषि विभाग की वेबसाइट पर वर्ष 2020-21 के लिए विभिन्न श्रेणियों के किसानों से ऑनलाइन आवेदन मांगा गया है। इच्छुक किसान 30 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं, यानी कि जो इच्छुक किसान है वो जो है 30 नवंबर तक अपना आवेदन कर सकते हैं। अभी फिलहाल जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज 22 तारीख है, तो 30 तारीख तक आप लोगों को जो है आवेदन करना है। यहाँ पे जो आवेदन है दोस्तों वो खरीफ फसल के लिए 30 नवंबर तक आवेदन मांगा गया है। फसल एवं आधानिक फसलों के लिए जो है 25 दिसंबर तक आवेदन मांगा गया है, यानी आप फल और आधानिक के लिए अगर आप आवेदन करते हैं तो आपको जो है यहाँ पे 25 दिसंबर तक आवेदन कर सकते हैं। अगर आप बकरी पालन करते हैं तो 25 नवंबर से आपका आवेदन शुरू किया जाएगा और 20 दिसंबर तक जो है आपका आवेदन चलेगा। अगर आप मछली पालन के लिए आवेदन करते हैं तो आपको जो है 15 फरवरी से लेके पंद्रह मार्च तक आपका आवेदन चलने वाला है। तो इस प्रकार दोस्तों अलग अलग श्रेणियों के किसानों के लिए अलग अलग टाइम पे जो है यहाँ पे आवेदन होने वाला है। जैसा कि मैंने आपको उस स्टेप बाय स्टेप वीडियो जो बनाया है उसमें आपको जानकारी दिया है कि यहाँ पे अभी फिलहाल सिर्फ धान को ही आप सेलेक्ट कर सकते हैं। वहाँ पे जैसे आप फसल का नाम चुनने के लिए आएगा तो जैसे आप वहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो सिर्फ अभी जो है धान ही दिखाई देता है। तो इसके लिए ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे जो है टाइम अलग अलग है, डेट अलग अलग रखा गया है, इसलिए जो है वहाँ पे अलग अलग टाइम पे अलग अलग आपको जो है यहाँ पे आपको फसल दिख जाएगा। तो अगर आप एक किसान हैं दोस्तों और अगर आप यहाँ पे जो है किसी भी प्रकार की किसानी करते हैं, आप जो है किसी भी प्रकार का खेती करते हैं, तो आप जो यहाँ पे जरूर अपना आवेदन दीजिए। जब भी आपका डेट यहाँ पे बताया गया, जब भी यहाँ पे टाइम आपका बताया गया, तो आप जरूर इसमें जो है किसान सम्मान योजना में आवेदन करें।
I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।